हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study icon education पे। आज हम लोग फूल पत्ती वाली क्लास daily current affairs 4 january 2022 को डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को भी ये परेशानी हो रहा होगा कि पढ़ने के बाद आप लोग रिवीजन नहीं कर पाते होंगे अच्छे से, तो मैं इस वीडियो में आपको daily current affairs जो है डेली के बेसिस पे सात से आठ मिनट की वीडियो में डेली वाले करंट अफेयर्स को रिवीजन करवाऊंगा। ठीक है, आप वहाँ पे फुल ब्रीफ में पढ़ सकते हो और यहाँ पे आसाम से आराम से सात से आठ मिनट में रिवीजन भी कर सकते हो, क्योंकि मैं खुद gaurav sir से पढ़ता था, तो पढ़ता हूँ अभी भी, तो रिवीजन का बहुत प्रॉब्लम होता था, रिवीजन कर नहीं पाता था। तो I hope कि आप लोग को भी ये प्रॉब्लम होता होगा, इसलिए मैंने ये वीडियो श्रृंखला स्टार्ट की है। तो आप लोग इससे जल्दी से जल्दी जुड़ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक देखें। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया गया है? तो दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन का उद्घाटन चीन के शंघाई शहर में किया गया है और शंघाई यांगटीसी नदी के किनारे स्थित है और यांगटीसी जो है वो एशिया की सबसे लंबी नदी है। ये फैक्ट भी आप लोग याद रख सकते हैं। ठीक है, और, और यांगटीसी नदी के बारे में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि थ्री जॉर्ज डैम, ठीक है, थ्री जॉर्ज डैम, डैम जो है कहाँ पे, वो यांगटीसी नदी के किना-, के ऊपर है। कौन सा? थ्री जॉर्ज डैम, ये आप लोग ध्यान में रखेंगे। और अगर हूवर बांध की बात करें तो ये कोलोराडो नदी पर है। कौन से नदी पर? कोलोराडो नदी पर स्थित है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। जिला सुशासन सूचकांक स्थापित करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा होगा? तो जिला सुशासन सूचकांक स्थापित करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश वो होगा, कौन सा होगा? जम्मू एंड कश्मीर होगा, जो कि अंठावन संकेतकों पर आधारित होगा। और जम्मू कश्मीर में कुछ दिन पहले सतर्क और प्रूफ ऐप को भी स्टार्ट किया गया था। और सुचा-, सु-, सुशासन <coughs> सॉरी सुशासन सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। एक january 2022 को कौन सा हाई कोर्ट देश की पहली पेपरलेस अदालत बनी है? तो ये कौन सी बनी है देश की पहली पेपरलेस अदालत? तो केरल उच्च न्यायालय जो है वो देश की पहली पेपरलेस हाई कोर्ट बनी है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि तीन january 2022 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहाँ पर Kalpana Chawla centre for research in space science and technology का उद्घाटन किया है? तो राजनाथ सिंह ने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में जो है के सी C R S S T, का उद्घाटन किया है।
अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। तीन जनवरी 2022 को सावित्री फूले को देश भर में श्रद्धांजलि अर्पित की गई, ठीक है। इनके संबंध में क्या सही है? तो पहले दे, पहला है ऑप्शन, उन्हें देश की पहली महिला शिक्षिका का दर्जा प्राप्त है। इनकी जयंती पर महाराष्ट्र में बालिका दिवस मनाया जाता है। तीसरा ऑप्शन है 1848 में उन्होंने पुणे के भिंडेवास में पहला विश्वविद्यालय विद्यालय शुरू किया था। तो ये तीनों ऑप्शन शुरू है क्योंकि तीन जनवरी को महाराष्ट्र में जो है बालिका दिवस मनाया जाता है और अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में उन्होंने पुणे के भिंडेवास में पहला विश्वविद्यालय शुरू किया था। तो तीनों ऑप्शन सही हैं। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं कि 10 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट के कौन से संस्करण का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 10 जनवरी 2022 को global vibrant Gujarat global summit के दसवें संस्करण का आयोजन किया गया, उद्घाटन किया गया था। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे क्योंकि कभी कभार क्वेश्चंस में ये पूछा जाता है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करने वाले हैं। नासा का अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम आईएएसपी पूरा करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो ये जाह्नवी डांगेटी बनी है। कौन बनी है? जाह्नवी डांगेटी जो है नासा का अंतर्राष्ट्रीय वायु अंतर और अंतरिक्ष कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय बनी है। और हाल ही में आपको पता होगा कि नासा ने एक लूसी मिशन लॉन्च किया था बृहस्पति ग्रह के लिए, और इसरो और नासा ने मिलकर निसार उपग्रह भी एक लॉन्च किया था। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। प्रतिवर्ष विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये चार जनवरी को मनाया जाता है, लुइस ब्रेल का जन्मदिन के अवसर पर, <clears throat> क्योंकि लुइस ब्रेल ने ही लुई ब्रेल लिपि की, ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था, जो देख नहीं सकते वैसे व्यक्ति के लिए। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। बीते दिनों चर्चा में रहा अपतानी कपड़ा उत्पाद किस राज्य से संबंधित है? तो अपतानी कपड़ा उत्पाद जो है वो अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है। और अरुणाचल प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो मौलिंग नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो मौलिंग नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में है। और सेला सुरंग भी जो है अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिला में स्थित है, ठीक है। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बन गया है? तो जैसा कि आपको पता होगा कि हिमाचल प्रदेश जो है एलपीजी कनेक्शन 100 परसेंट एलपीजी कनेक्शन पाने वाला पहला राष्ट्र, पहला देश है। तो हिमाचल प्रदेश ही पहला एलपीजी युक्त और धुआँ मुक्त राज्य राज्य भी अब बन गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए सत्य कथनों का चयन कीजिए। तो पहला ऑप्शन है कि 10 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री Narendra Modi vibrant Gujarat global summit 2022 का उद्घाटन करेंगे। तो एकदम सही बात है, हम लोगों ने पहले वाले क्वेश्चन भी इसको देखा था। बी ऑप्शन है, यह एक शिखर सम्मेलन का, यह इस शिखर सम्मेलन का दसवां संस्करण है जिसे महात्मा मंदिर गांधीनगर गुजरात में आयोजित किया जाएगा। तो एकदम सही है। वर्ष 2022 में होने वाले सम्मेलन की थीम आत्मनिर्भर गुजरात से आत्मनिर्भर भारत तक है। तो ये भी ऑप्शन सही है। तो तीनों ऑप्शंस जो है इससे रिलेटेड सही है, इसलिए ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा, ए, बी और सी। <clears throat> तेरहवां क्वेश्चन है, कथन ए, प्रतिवर्ष तीन जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। तो एकदम गलत है, जैसा कि आपको हम लोगों ने पढ़ा कि प्रतिवर्ष चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। और कथन बी है, विश्व ब्रेल दिवस की स्थापना संयुक्त राज्य राष्ट्र महासभा द्वारा नवंबर 2018 में की गई थी और इसका उद्देश्य आम लोगों के बीच ब्रेल लिपि के बारे में जागरूकता पैदा पैदा करना था। तो एकदम सही है, 2018 में ही इसका शुरुआत किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि अपतानी कपड़ा उत्पाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए सत्य कथनों का चयन कीजिए। अपतानी कपड़ा उत्पाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए सत्य कथनों का चयन कीजिए। तो पहला ऑप्शन है, हाल ही में एक फर्म द्वारा अरुणाचल प्रदेश के अपतानी कपड़ा उत्पाद के लिए भौगोलिक संकेत टैग की मांग हेतु आवेदन किया है। तो एकदम सही बात है, हम लोगों ने अभी पहले भी देखा था इस क्वेश्चन को। बी है, अपतानी बुनाई अरुणाचल प्रदेश की अपतानी जनजाति से संबंधित है जो लोअर सुबनसिरी जिले के मुख्यालय जीरो वैली में निवास करती है। तो एकदम दोनों ही ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए एंड बी। पंद्रहवां क्वेश्चन जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, कथन ए, उनतीस दिसंबर 2021 को राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अबू आबू पर्वत नगर पालिका के शरद महोत्सव 2021 का उद्घाटन किया। ठीक है, तो एकदम सही है। और तेईस उत्तर प्रदेश सरकार ने, ये तेईस कुछ नहीं है, उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया है। तो दोनों ही ऑप्शन सही है, वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया है झांसी रेलवे स्टेशन का नाम। और अशोक गहलोत जो कि राजस्थान के मुख्यमंत्री है, उन्होंने आबू पर्वत नगर पर पालिका के शरद महोत्सव 2021 का उद्घाटन भी किया। तो ये दोनों ही क्वेश्चन सही है। तो आज तक आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you guys for watching this video.